समुह संगत नो हादरीर नो वाहभुर्जी का खाल्सा वाहभुर्जी की फते कबीर दी संसार को लीनी जैस मस्तक पाग अम्रत रस जिन पाया थिरता का सुहाग संसार दे विच बहुत अजेहे लोक ने पावें काल दा कल जोग दा पेरा बड़ सक्त है लेकन ऐसे लोग मजूद ने जो वकाल पुर्खतों नामदान लैके अगे संसार चबंडरे ने जिस्तरा पिछली दफा सी सरी और सिरी ए पेद खोलेया सी बानिच अजे खोर पेद खोलना है जेड़ा कितानों पाठ करन लगयां संसारियां अपने अपने थां सैज पाठ या बानिपणन दी सेवा कर दियाने सो ओनना दे त्यान गोच रहे हैं अपने महले नामे दे सलोक कांचे एक सलोक पड़ी दा नाम रहेयो साधू रहेयो रहेयो गुर्गों बेंद अगे केंदे कह नाम आपने अपने आनक ए जगत में जिस तरह पड़ देया है अगे केंदेया केंदे जपेयो गुर्गों था ये वाक्य ऐसे तरह ही है कोई कोई गल्फ बढ़ सक दिया है इस तरह आपा ये करे नों होर किसे तरीक के पढ़ के देखिए नाम रहेयो नाम हमेशा रहन वाला है इस जड़ा सत नाम तत्यनुस्यारी सत्य तत्यनुस्यारी तां बला रहेया के फर्क पता लाग जे बाकी बाणी जेस तरह उचारन कर रहे हैं आप। हड़ी हड़ी प्रेक्टिस देना ये पेद जदो खुले ते तोड़ा अचारन भी बदलेगा। पिश्ली वरी एस विशेते गल हो चुकी सी सो अपना लम्मी गल ने कर ली। नाम और सत नाम दे विच भी पेद है। वो अपना अग्य जाके शब्द रही खुलांगे। जिस तरह एक रहाओदा दस्यासी अपना वो आज बहुत सुना अपने सामने प्रूव होना है। कि अपना इसे करके कईवरी बेंती करी दी है कि बानी दे पाठ ही नहीं करी जाने। इह है समझ है सूज है पढ़ पढ़ भूज है। आसे पढ़ पढ़ के भूज़ना है Sk бывает आसे कहावता भूज़ते हैं Personen कोई چीज समझ दें आपढ़ पढ़ के जरी आजूकेशन है आपढ़ पढ़के ठीक है पढ़ो monetू लेकिन ओदे विच्चो आपा कड़ना कुश ना कुश के मकसद की ऐसाड़ा पड़न दा हो है पड़ पड़ भूजे अन्त नरंतर साच्चा उन्हें थे महले नामे दी जड़ी बाणी है ये बड़ी बड़ी डीप है सरलवी है और ये कहलो के बड़ी सार वस्तू बड़े तत वस्तू दे विच एग्यान है महले नामे नाम रहे हो एह सत्ते नाम जड़ा रहना है थे जिदी होंद सदा है सत्ते केंदे होंद एक साथ लफज है उदा मतलब है साच्चा एक अल साथ है एक है सत्ते तत्तेन से आरी पहेगी उदा मतलब है होंद एक्जिस्टेंस फॉर एवर जिदी एक्जिस्टेंस सदा होई उन्हें केंदे सते नाम रहें सादू रहें रहें गुर्र गोबेंद अगे है कव नानक ये जगत में अगे अखर जिड़ा है उन्हों बड़े प्यार दे नाला पांच बुजणियाने चीज़ां पढ़ पढ़ के जिद्धा बेंटी किती है अखर केन नहीं है इदो आप होने दूसरा परमान ले रहे है होगी मैं स्क्रीन दर्शन करने है सारे केना जपे ओ गुर्म HE जगत में केना जपे ओ गुर्मन तर भी तू गुर्मंतर क्यों नहीं जापदा क्यों नहीं केना एक गुर्मंतर ऐसा भी नाम रहे हो इन्हें सदा रहना इन नाम पदार्थ प्राप्त करने वाले सादू जड़े एवी स्टेट अफ माइंड आएक सादू दिया वस्था है कर सादू अंजली पोन वड़ा है ओस वस्था तक पॉंचर नो सादू किया रहे हो गुर्गोबिंद एशबद दी जड़ी तोन है एह गुर्गोबिंद के ने एश नो क्यों नहीं जाप दे क्यों गुर्मंतर दा जाप नहीं कर दे कव नान एश जगत मैं के ना जपे हो गुर्मंत ए मेरी ट्यूटी ये नहीं है के मैं इस चीजनों खोल दा अगे पढ़ने खोज करनी है गल सुनी है उन्हों पका करने आप भी समझना है इस चीजनों सो एन्हों होना पां कनफर्म करिये भी ये वाक्य ही के ना जपे हो गुर्मंतर ए ए गुरु अरजन पात्षा ने इस तो पहला एक शबद दिता है वो शबद है निर्तान पयंग तनवंते रोगियंग रोग खंडन है इस सारा शबद नहीं मैं खोला आगा ज़े सिर्फ एदे चो जिड़ा साड़ा नोकता है असी ओफड़ना इस लोक सहस्कृती महला पज्वाँ पाच्छं क्रोत अग्रणीव है निरासं आस पूर्ण है निर्तान पयंग तनवंते हैं रोगियंग रोग खंडन है पागतं पागते नहीं पागतं पागत दानं राम नाम गुण कीर्तन है पारब्रम पुर्ख दातार है नानक गुर्षेवा केन लभ्यते गुर्षेवा केन लभ्यते गुरू दी सेवा राही की कुछ नहीं मिलदा गुरू दी सेवा असी दसे अभी नाम जपना है नाम हमारे गुर्षेवा केन लभ्यते नाम रहें सादू रहें रहें गुर्षो बिंद कौन और ए जगत मे केन लभ्यते पी जपना युजहा जानता है जो ए चीज़ां जो आँशें पढ़पड के बुझनीयां बड़ित्यान रखना है उस चीज़ां टोटल एवी दस्दिये के प्रनांसियेशन और छापे दे विच साड़े बापु जी ने गुर्बानी दे विच अराउंड 1500 दे क्रीब मिस्टेक्स लबिया ने जड़िया प्रनांसियेशन रॉंग किता जा रहे है जो गुर्बानी रेलेटिव स्टेडी इससे करके इंपॉर अज जी ती जड़ी अपां शब्द पढ़ने ओवी गुर्बानी दे जड़ी या रेलेटिव स्टेडी ओदे नाल ओव शब्द बड़ा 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 डूंगा जाके खुल दाओ जिस तरह अंसियोंनों समझ दे आरे हैं या पढ़ दे आरे हैं ठीक है पर आपां उदी डूंगा इच जाना कि उदा मकसद की है ओ है गगन में थाल रव चंद धीपक बने तार का मंदल जनक मूती है जड़ी सुले दी बानी असी पढ़ दे आरे हैं उदा तीसरा शब्द है एक दो रिकॉर्डिंग्स विच ओ लगन कियां के मिस्ट ने लेकिन ओ मिस्ट नहीं है बिकॉज आसी पिछली वरी ये दो शब्द ले सी उस तो पहला आशी पहला शब्द लिया से वो रिकॉर्डिंग आशी पाई नहीं है क्योंकि दूसरा वारी है होर उन्हों शब्द नू चंगी तरह न खेड़या और फेर उन्हों पिछले संड़ियर आशी पादिती है एक शब्द है जिड़ासियों पाया नहीं है लेकिन ओधी थांते शब्द रिपीट करके जरूर पादागे सो ये है राग तनासरी महला पहला गगन में थाल रव चंद दीपक बने तारका मंदल जनक मोती तूप माल आनलो पवन चवरो करे सगल बन रहाए फूलंत जोती कैसी आरती होए अपा पहला रहाओ फड़ना है जिड़ा अपा एक थांबरू लई आ रहे हैं के शबद नो असी बड़ा प्यार ना रहाओ जिड़ा है वो एक्स्ट्रेक्ट ऑफ शबद है तातवस्तु है सारे शबदी रहाओ तो असी शुरुवात कर दें अभी कैसी आरती होए पावखंडना तेरी आरती अनहता शबद वाजंत पेरी हुन ठीक है जिस तरह इदे अर्थ सानु दसे गए है असियों परवान कीते है पड़े ने प्रफेसर साहिब सिंग हो रहाओ भी अच्छे अर्थ कीते ने ठीक है पर जदों से ये थंबरूल जड़ा रहाओ पहला पढ़न दा लोने हैं और स्टैंजा पढ़के फिर रहाओ ते ओने हैं मालक किरपा कर दे है कैसी आरती होए पावखंडना तेरी आरती अगी लिखे अनहता शब्द वाजन्त पेरी रहाओ अनहत बड़ा सिद्धा जया लफज है एक रस एंडलेस ना खतम होनवाला जिड़ा शब्द वाजन्त पेरी इत्य अर्फ की ते ने सब जीवाँ विच रुमक रही इको जीवन रौँ मानों तेरी आरती वास्ते नगारे वाजने देखो ए शब्द जड़ा ना अन्दरों शब्द कड़्या होया गगन में थाल रव चंद दीपक बने आज शब्द है पुथी पन्ना नंबर छेसो त्रेट दे यो ही शब्द है जिड़ा आपा पहला पढ़ रहे हैं जिड़ा तकरीबन बारा के तेरा पेज देया एदे सिर्फ एको अखरदा फर्क है ओ है तिस्क है देखो अपा सारे पढ़ देया सारे उन्हें जिड़ाने याद है अपा तिस्द चानन पढ़ देया एथे तिस्क है सो ए बहुत ही वटी गल नहीं है अंदरों तिस्क है उत्थे कई यहां कई वारी इस तरह हुनदा है कि शब्द रिपीट हुन्द है थोड़ जा स्पैलिंग दा फर्क हुन्द है ये शब्द दावा नि कर दे सत्गुर की महमा सत्गुर जाने थोड़े शब्द कड के गुरु ग्रंद साहव देविच अगे रखे गे ने साथे वास्ते आदेखो अब पेज नंबर 13 ते यही शब्द है इप प्रमुख होनगे शब्द जरूरी होनगे इसे तरह कही शब्द जिड़े है उनना दा स्पैशल एको पैराग्राफ बनाके अगे गुरु ग्रंद साहब चाल रहे है पामे वो हाथ ले कितने पामे वो च्छापे देने बिल्कुल एज हूब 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 उनने इस तरह ही रख्या है कि ओश शब्द बड़े इंपॉर्टेंट होनदे जिना दा खास एक को पैराबना के ओश शब्द हाईलाइट कीता होनदा सो एश शब्द रिपीट हो रहा है ते अंद्रों कड के पहले अंकां ते रख्या गया है सोले बाणी दा जड़ा रोज साधी शाम दी पढ़न वाली बाणी दसी गई है उन्हें अनहता शब्द वाजन्त पेरी ए अवस्था आएगी कि ओजड़ा निरंतर शब्द जिन्नू खत्म नी किता जा सकदा वजड़ा होया और हजारा वजड़ा ओस्द नाग सुन्निया शुरू हो जान दिया थे उन्हें इस सारी अंदर दी अवस्था है स्टेट अफ माइंड है तो आएगी नाम जब जब के तुसी अंतर मुखी हुए है अंतर मुखी बाणी जो बहुत ही वारी जड़ी गल कीती गई है गगन दी या गगनंतर दी या गगनंदर दी ओ एक मंडल है वक्रा जिते अब आसी नाम जब जब के चड़द है एसे गगन नो दसम द्वार भी क्या गया एसे गगन नो दसम अकाश भी क्या गया मन चड़िया दसम अकाश अपा खोल देयां बड़ा है नो डीपली आज अज अपा एस शबदे वेच जाना है कोशिश करनी है दावा कोई नी है के एही ठीक है कल नो होर तबदीली वी आ सक दिया जियों जियों गोह ज रतन आपा बाणी चो कट दे जावांगे दी रैलिटीव स्टडी करदे जावांगे त्यों त्यों नो ए रतन जड़े आई गुर बाणी जो लब दे जाड़ी पर बदकिसमती साडी रही है क्यों एस दा इस दा इननो जिनन इत्तारमे के वपारी करन हो गया ओदेच साड़ी बदकिसमती है हुई अभी आप मेंट करने छड़ दिती किसी होर तो अच्छी वस्तु अदान प्रदान करके या पैसे देके ऑनों उसी केंदे रहे साड़े ले अरदास कर उन्हों से केंदेरे भी सानू बाणी पढ़के सना और ओ एक ऐसा तपका पैदा हो गया जिन्नने साड़ा सोशन भी कीता जिन्ननों आप ब्रह्म ग्यान दी जानकरी नहीं सी अभ्यास नहीं सिगा कोई उन्हों दा प्रैक्टिकल नहीं सी ए सारी जिडियां वस्थामा गुर्बाणी चोंदियाने और असी उन्हों दे आसरे चल दे चल दे चल दे अज एथों तक आगे यसी जडि गुर्बाणी भी पढ़नी है जडि एजुकेशन सादी गुरू ग्रण साब्च इन्नी करकर के कलेक्ट करकर के सानों देती ओवी असी किसे नों कहने हैं भी आप ऐसी फड़ ते सानों पढ़के सना और असी ओदे ची खोश हैं कि यों पढ़के सानों सनाई जा रहे हैं पर एक गल्द सो भी एथों आपा डैलस तो बैके हूस्टन ही जाना है ते कोई तानू कवे भी आ मेरे कोड़ कमरेच बैत ये तिन मैं हूस्टन पचादूआं ओसानों डैरेक्शन पढ़के सनावे कि इत्थ तुआ रोड लेनी है आँ शेर आउगा अगो फिर आँ सड़क फार लेनी है आँ शेर आउगा इदा करदे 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 सानो हूस्टन पचा दे ओ ठीक है उन्हें रस्ता थे सानो दस देता लेकिन नाओ आप पहुंचिया नाओ ने सानो पचाया किते वो कमरेच बैक ही उन्हें उत्थ गालन न बेड़ दिती भी आ डैलस तो हूस्टन दा रूट है ते कानी खतम असी भी क्या भी सानो में पता लागया चलो पर असी वो एक्च्वल जिड़ा सफर सी यो किता नहीं सानो आत्मक चड़ाईदा नहीं पता लगा सानो गगन मंदलदा नहीं पता लगा गां फिर होर उच्चा ब्रम मंदलदा सानो नहीं पता लगा असी एद्धा ही सुनियां सुनाईयां चीज़ां जिड़ियां और सुन सुन के ही असी उन्हों आप टाइम में लिया रिपीट कर ले ना अज वस्था इत्थे आगी है भी जिद्धा मैं किया पहला कि होर कोई पढ़ के सनारिया असी इवन पढ़ भी नहीं सकते ओ जो लिखे है साड़े बच्चे नहीं पढ़ सकते या गां अगली पीड़ी ओनाली नहीं पढ़ सकोगी क्योंकि असी सानो आप जान करी नहीं सो एज जड़ी शबदी गाले थे कीती गई है अनहता शबद वाजंत पेरी असी यह शबदी कल तुम विचार कर रहे हैं गुर्मुखा दिनार पर बार बार ऐस रहाओ ते आके मानने से टेक रहाओ यह रहाओ सारा एदा अंतर मुखी है अनहता शबद वाजंत पेरी इसे नो क्या है आरती जिड़ा शबद वाजरे है पेरी पेरी दा मतलब होंता ए कि बहुत सारे जिड़े जिरिया अवाजना उकेलो के यह डाफ वाज़दे होन यह नगारे वाज़दे होन उनों के अदे पेरी बहुत उची आवाजां जेडियां ने एक किते वज़नियां ने एक सारी ज़दों से अगे शब्द पढ़ांगे सारा सानो एक ग्यान गुर्बानी गुरू देन गे है कि एक अंदर वज़ने ने तौड़े अंदर तुसी नाद नो सुनना और हौली हौली सोनके फिर हो गगन मंदल तक चड़ाई फिर गाम ब्राम मंदल तक गल्नाओ अपा अगे वचारांगे इना चीजां गुर्बानी देना आज ज़ड़ा साड़ा विशा है ओ है अनहता शब्द वाजन्त पेरी इन्ही गुँज है गोबिंद गाज़ ज़ड़ा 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 नहों है एक एक जीवन रओ मिलाइदा ठीक हो भी एंडलिस जिन्नों किता जा सकता कहेंदे कैसी आरती हो एप अब खंडना तेरी आरती है फुन आरती जीडियाए अधा एदा बारला प्रैक्टिकल रूप है कि थार दे विच बहुत सारे दीवे तूफबतियां होर समगरी जड़ी खुश्बों वाँ शड़ दिया और रखी है ते लोग साज वजरे ने देखो हर चीज जड़ी है वो बार वराई हुई है मीनिंग उदा अंतर मुखी है दसनालाएं दा प्रैक्टिकल नहीं सीगा उनने क्या भी खर ए शबद इतिहास तासद है बाकी पता नहीं है सारी यां ब्रामदियां गल्ला ने जैसी मैं आवे खसम की बानी तैसरा करी ग्यान वे लालो ए ग्यान सानो साथे गूरू साभ बख्षिया सो ए जदो शबद अंदर गूज पहनी शुरू होई गगन मंदलां दी चड़ाई नो जान देयां सफर कर देयां नाम अभयास कर देयां अभयास है के ना भी कैसी आरती होई होन ए जड़ी आरती है जिन्नों असी बार दसेया भी दीवे बाल के यहां खुश्बोवां फुल रहके जोर जोर दी टलियां मरदंग टोलकियां नगाडे वजाव जाके ए जगनात पुरी दा नार सबान दस्देया इस शबद अभी गुरूनानिक पाद्शा हो थे पहुंचे और उन्होंन देखिया भी आ आहो रहा है सारा इतिहास लेखिया है परचार काने भी दस्देया है लेकिन ए गालह सारी सूखम दी है अंदर दी है जदों अभी आसी नो ए शबद वजने शुरू होए अंदर चड़ाई होई अभी आसी के इन्दा भी कैसी आरती होई आरती जड़ी है लफज है इदा सिद्धा मेनिंग निकल दा है पगती पगती जदों अभी आसी नाम अभी आस दे वेचे जोड़ता है कैसी पगती हो रही है किनी सुन्दर पगती है पवखंडना तेरी आरती तेरी पगती बहुत ही सुन्दर है बहुत ही आला है जदो आपा कहने है भी आपा कोई चीज देख दे या कोई सुन्दर पहाड या कोई द्रेश या कोई सीनिक रूट दे आपा कहने है भी वाह कैसा रस्ता है ओदे तो आप महारे ही पाव है भी बड़ा सुन्दर है बड़ा अद्भुत है कैसी आरती होए पवखंडना तेरी आरती यह काल परक तेरी कैसी पगती है निराली मैं ते नाम जपना शुरू कीता और मेरे अंतर मुखिये पेरियां, अवाजां, शबदियां, गुंजां, आउनियां शुरू होगी है कैसी तेरी पगती है यह रहाव सानू एक्स्ट्रेक्ट दे रहे है यह रहाव सानू तत वस्तू दे रहे है इस तो बाद शबद पहला स्टेप शुरू होंदा यह सी गल होण रहाव देवे चागी अंतर मुखिये होण यह बार नहीं जाना बाहर टूंडत बहुत दोख पाव है कर अमरत काट माहें जीओ अंदर यह सानू दस्या सारा कुश एच चड़ाई, दसम दवार, गगन मंडल, ब्रम मंडल, अकाल इस सारा सानू अंदर अंतर मुखि होके सानू लबना पैना है बाहर टूंडत बहुत दोख पावे है वी महले पहले दी बाणी है जदों विचार खढ़ गे ना जेड़ा साथा मन चलाय मानन है बाणी पढ़ दیاं भी विचार आई जंदे है बाणी पढ़ दیاं, इंडिया दियां सोचा आई जंदे है या होर, future की करना ओं दियां सोचा आई यां बच derm immigration सोचा आई जंदे ने ये विचार मरन गे थेरकर बैसो गे ताँ ए अवस्था अगली आएगी भी अनहता शब्द वाजन्त पेरी कई पेरियां जिनी अवाज ओ शब्द दी अंदरे गुंजनी हैं, अंदरे यौनिया और निरंतर यौनियां ओस अवाज नो कदे खतम नहीं किता जा सकता और ये ओंदी है, अभियासियां दा प्रेक्टिकल है, अभियासियां दी कमाई है, ये वाज ओंदी है जेडी के अभ्यासी नों हरान कर दी जान दिया और ओस अनन्द देवेच अभ्यासी होर डटके पगती करदा जान दा करदा जान दा ओधी वस्था फेर चड़ दी जान दी आउ होने दे शुरुवात देवे चली ये रागतनासरी महला पहला गगन में थाल रवचंद दीपक बने तारका मंडल जनक मोती ए पहला अपां बार दे मीनिंग पढ़ लेने हैं सारा अकाश मननों थाल है सूरुज दे चंद ओस थाल विच दीवे बने होईने तार्यां दे समू मननों थाल विच मोती रखे होईने ठीक है होण अंतर मुखिये इस चीजनों असी किदा लबी है किथे देखिये गगन मैं थाल रवचंद सूरज चंदरमा दीपक बने तारे तारका मंडल जनक मोती ए किथे लबी है महले पहले दा ही शब्द है केंदे सो उदासी जे पाले उदास अर्द उर्द करे निरंजन वास चंद सूरज की पाए गंड असी जदों अंदर जाना है चंद जेड़ा है वो सीतल दा सिंबल है सूरज है ग्यान दा तेज चंद सूरज की पाए गंड तेस उदासी का पड़ै न कंद उदा फिर जड़ा शरीर है उदा फिर विकारां वलनी जन्द विचार मर गे ते विकार भी मर जने है मेरा ख्याल है थोड़ी जी गल पकड़च आई होनी है अपा इन्हों होर एक्स्प्लेन कर दे है गगन जिन्हों कैन दे जी है काश उते सूरज चंद्रमा फिर तारका मंडल जनक मोती एक एन्दे जी वो आरती हुन्दी देखी हो थे जगननाथ पुरीच बाबे नानक ने ते बाबे नानक ने आज शब्दु चार्या भी ये थे पुदरती आरती कर रही है थोड़ा जैनू होरा पा खोली है पगत पीपाजी होया एक पगत पीपाजी पोथी देवेच छेसो पचनमे नंबर पेज देवना दा एक शब्द है तना सरी राग देवेची कायो देवा कायो देवल कायो जंगम जाती कायो तूप दीप नई बेदा कायो पूजो पाती काया बोखंड खोज ते नवनिद पाई नाकच आईबो नाकच जाईबो राम की दोहाई अगे केंदे जो ब्रहमंडे सोही पिंडे जो खोज जाई सोप आवे पीपा प्रणवे पर्म तत है सत्गुर होए लखावे केंदे जो ब्रहमंड चाईब उंदर ही खोल जाना सारा कुश एससे शरीर देवेच सारा कुश लब्या जाड़ा स्रिष्टी दा रचणहार परमात्मा सारे ब्रहमंड चाईब व्यापक है और ये ब्रहमंड उदी किर्थ है और एही कुश जे असी अंदर ओ सकाल पर उखनू पालने जो ब्रहमंडे सोही पिंडे जो खोज जाई सोप आवे अपा हले होर डूगा इती जाने है बड़े त्यानना ले इस चीजनों अपा सर्वन करने है बड़ा इंपोर्टेंट शब्द है पले खानी खाना होर अपा एस तो बाद जोब रहमंडे सोही पिंडे जोख होज जाई सोप आवे उस तो बाद आपा होर एदे डूगाई वेच जाने है एवी महले एप अगद कबीर साब दी बाड़ी है उस शब्द है है हजूर कत दूर बतावो दुन्दर बंदो सुन्दर पावो रहाओ दी तो कै उस शब्द जो दोए सर्त आने बाहर जाता पीतर आने गगन मंदल में लशकर करे सो सुर्तान छटर सिर्तर आ केंदे असल सुल्तान असल बाद शाओ ओए जो ग्यान ते विराग दे दो तीर तान दा बाहर जाता पीतर आने बार दुनिया दे पदार्था वाल पटक दे मन नू अंदर वाल लेया होँगा फिर गगन मंदल में लशकर करे गगन मंदल होन एथे जड़ा मंदल है ए दसम द्वार है स्टेट अफ माइंड मैं बार बार लफद यूज़ कर रहे हैं कि अंदर चड़ाई होनी है ते लशकर है गणा दी फाउज जड़े गण करते पुर्ख देने आम गण नहीं करते पुर्ख दे गणा ओ अंदर परगट होने शुरू हो जानदे है तां केंदे है सो सुर्तान छत्र सिर्तर है ओस सुल्तान असल विच अपने सिर्ते छत्र चलवाँद है जिड़ा अब्यासी एस अवस्था तक पहुंचद है ये शब्द रागी टाडी बहुत काट पाड़ कितों पढ़ने हैं शब्द ये शब्द बड़े आउक्खे ने बड़े डूंगे ने और इना नो खोज चाहिए दिये पढ़न वास्ते रागी टाडी बहुत जिल्ला को खुशियां पाध्शाईयां या थिर कर बैसो हर जन प्यारे या हो मतलब ये शब्द कदे पढ़े सुने नी इस चीज नो गगन में थाल रव चंद दीपक बने खोल के राखरी गाल सो सुर्तान सुल्तान इनू लेखे है सुर्तान सो सुर्तान जो दोई सर ताने ग्यान ते विराग दे तीर जड़ा तानदा बाहर जाता पीतर आने उस ग्यान दी मदद दे नाल जड़ा मान बार जानदा सी उन्हों अंदरी उन्हें थेर कर बैसो अंदरी बठा लिया विचार खतम कर दे गगन मंदल में लशकर कर दे ते ओ जड़ों अंदरे अंदर चड़ाई कीती गगन मंदल दे विच पहुंचेया हो थे गुणां दी फौज कठी कर ली यह ही गुणने जड़े परमात्मा दे गुणने केंदे सो सुल्तान छत्र सिर्टर है केंदे ओस सुल्तान दे सिर्टे असल छत्र जुलेगा अपने शबद वाले जे लोड़ पर होर एक्जामपल लवागे बड़ा सारे ने शबद सुने हो भी कवीर साव दाई हो गल्त हो दा मतलब किदा किदा न निलाले गगन दमामा बाजियो परियो निसाने काओ केंदे या जड़ा दसम दवार ची जड़ा तौनसा वाजिदा ओ केंदे निशानने ते चोट पई हैं खेत जो मांडे हो सूरमा अब जूजन को दाओ केंदे लाभी होन जड़ा मैदाने जंग जेड़ी होन दलेर हो के अपा गां वदना गां तरकी करनी हैं अंदरे अंदर खेत जो मांडे हो सूरमा अब जूजन को दाओ असल पगती उत्थे जाके शुरू होनी है पहला नाम अब आस बड़ा जरूरी है माननों एकागर करन वास्ते फोकस करन वास्ते मान दे विचार मारन वास्ते बड़ा जरूरी है लेकिन फिर जड़ी असल खेड शुरू होनी वो गगन दमामे वाजदियां दी जेरियां पेरियां अंदर शब्द वजणा है रहाओ चासी अनहता शब्द वाजणत पेरी ए उत्थे जाके खेट शुरू होना बड़े त्यानला ले इस चीजनों सर्वन करना मैं भी बहुत टाइम लाया है शब्दे और तांकिते जाके ए चीज समने आई है और आई तांके गुर्बानी दी रेलेटिव स्टडी बहुत जरूरी है होना पाँ ये तोक पूरी कर दे हैं गगन में थाल रव चंद दीपक बने तारका मंदल जनक मोती तूप मल आनलो पवन चवरो करे सगल बन राए फूलन जोती केंदे उथे दास्त दे एक मले पर्बत अनली हवा जिथे बहुत कि दे जड़ा रघड़ दे बहुत आ सनातन दे वे तिके लोंदे रघड़ के और चंदन चंदन दे केंदे बहुत दरखतने हो ते और तो नैचरल खुशबोवाली हवा आरी है और हवा जीड़ा है और नैचरल तर्थे चोर कर रही है और सारी बनस्पती जोत रूप वस्ते फोल दे रही है प्रबू दी आरती प्रबू दी आरती इजी होने थे ए ए मीनिंग लाओ गे ते ए ते बिलकुल उज़े आरती बार कर रहे है असी ह आकाल पर चटेरी पगति कैसी हो रही है अनहता शब्द वाजनत पेरी एक गोविंद गाज़ जाए शब्द वाज़ जाए ऐसी अद्भूत अवाज़ पेरियां लखा नगारे लखा डाफ अंदर वज़ने शुरू हो गे नहीं होन ए सोचिये वे ये वाकिया ये नेचर दी गाल किती की है एक जिन्निया कैसी है एक्जाम्पल्स लईया ने उदी सावनालते लगनी रहा अशी ते पड़े है सो सुर्तान जो दोई सर तान्ये बाहर जाता पीतर अन्ये गगन मंदल में लशकर करें सो सुर्तान चचतर सिर्तर है अशी ते ए अंदर दी गाल पड़े कीती है फिर है पंच बान ले जम को मारे गगनंतर तन्ख चड़ाया ए पवजल जगत शब्द गुर्तरी है अंतर की दुब्दा अंतर जरी है पंच बान ले जम को मारे गगनंतर तन्ख चड़ाया अंदर अवस्था दी गाल है स्टेट आफ माइन्ड है जिन्हों वसी दसम द्वार दी गाल केने है ओस गगनमंडल दी गाल है ए जदों अब्यासी मेंत करकर के ए उन्हों अवाजां सुनियां अनहता शब्द वाजन्त पे री ते उन्हें फेरे फाइंड आउट करन दी कोशिश की ती भी ये है की है उन्हें अंदर है देखेया गगनमे थाल, रव, चंद, दीपक बने, तार का मंडल, जनक, मुती ए अंदर ऐसा परकाश होया होदे अंदर पगती करदे करदे ये दसम दी द्वार दी अवस्था, गगनमंडल दी अवस्था है की उत्ते ऐसा थालों दे सामने खुलेया जिथे सूरज, चंदर्मा ये स्तरह लग रहे है जिम्में दीवे बाल दे होनी और इस सारा तारहां दा मंडल है एस स्तरह लग रहे है जिम्में मुतीयां दी उच्छड विशी होगे तूप मल आन लो जिस्तरा मले परबत्तों खुश्बोवां ओ दियाने तरा दियां खुश्बोवां अब यासी दे अंदर अनियां शुरू हो गियां ते जड़ी प्राण शक्ती, जड़ी पवन अन्दर बार अन्दर बार कर रहे है अभयासी, सगल बन राए फोलंत जोती. ओ जड़ी पवन है ओ अंदर इस तरह लाग रहे है जड़ा अर्द उर्दी अब्यास है इस तरह लाग रहे है जिवेओं चौर हो रहे है और सगल बन रहा है सारी बनास्पात केंदेजी प्रभुदियार्पी वस्ते फुल दे रही है हर का नाम त्याएक है हो हरेया पाई बनास्पात अंदर खड़ी होगी और ओस सारी बनास्पात जड़ी फुला नाल परी होई है फुला नाल लद्धी होई है फुलंत और एसे गगन मंदल दे विच अकाल दी जड़ी जोत है ओदा अभ्यासी अनांद मान रहा है गगन मंदल दी अवस्ता जिथे चांद सूरज दीवे बलरे ने तार का मंदल मोतियां ओस गगन मंदल दे वेच विश्या होया थाल दे वेच विश्या होया खुश्बुवादा उथे कोई अंतनी है पवन गुरू जिड़ा नाम जपन करके अंदर बार चौर हो रहा है और सगल बन राए फुलंत जोती और सारी बनस्पत जोब रहमंडे सोई पिंडे अंदर ऐस तरह फोल खिड़े होएने और ऐस तरह दे ये वस्था दे विच अकाल दी जोत है उत्थे परकाश दिसना शुरू होंदा अब्यासी हो फिर ब्यासी हरान होंदा के नर कैसी आरती होए जिस तरह लखा नगारे लखा डाफ मेरे अंदर वज़े हो रहाओ पाणी जड़ा पिता है ते आज शब्द नू कित्थे लिजाओगे हर जी माता हर जी पिता हर जीओ प्रत पालक एनू कित्थे लिजाओगे दो पिता ते नहीं होने ना भी पाणी भी पिता हो गया ते हर भी पिता हो गया यह दो नहीं होने यह है पवन पाणी जड़ा पाण जीओ है फिर पिता फिर माता फिर तर्थ महत इस सारा कुछ मेरे वास्ति बाबा नानक केंदा के शबद है अकाल पुरुखदा नाम है इसे करके किया कि जब हो ता एको नामा अवर निराफल कामा गुर्बानी दी जिनना चेर रैलेटिव स्टेडी नहीं होगी असी उन्ना चेर पर लिखे खादे रहाने ये रहाओ तो बाद आप अग्गे चाल दे आए हुना फिर अंतर दी गल है सहस तव नैन नन नैन है तो है को सहस मूर्त नना एक तो है हुने की है दूसरा स्टेंजा शुरू हो रहाओ तो बाद सहस हुन्दा है हजारां गिनती तव नैन नन नैन है तो है को सहस मूर्त नना एक तो ही हुन ओ प्रकाश तो बाद अभी आसी दर्शन करदा है कि ओ ऐसी जो तैसा प्रकाश ऐसी शक्ती है जिन्नों अभी आसी मैसूस करदा है अंदर ओ दियां हजाराई अखा ने पर प्रभू निराकार है ओ दिया कोई अख ने रूप ना रेख ना रंग के चित्रेगुन ते प्रभपे ने फिर क्या अत सुन्दर अपार अनूप और जड़ा देखूगा उही कह सक्या बाकी ते ब्यांता पता नहीं लगना वे कित्थे क्यों नहीं पता लगना क्योंके असी उन्नों बार मुखी बना लेया के बार लबना उन्नों गुर्दवारे जाके लबना उन्नों खंड़ पाठ कराके लबना उनों वसी वन्स वन्नियां ड्रसां पाके लबना नहीं उन्हें अंदर ही लबना एक चीजां बार ते हो नहीं सकती हैं सहस तब नैन नन नैन है तो एको सहस मूरत नना एक तो ही सहस हजारां तब तेरे नन कोई नहीं तो हे को तेरे वास्ते मूरत शकल नना कोई नहीं तो ही तेरी सब जीवां देविच व्यापक होन करके क्योंके उग काट कट में हरजू बस है सब जीवां देविच व्यापक है ओ दियां हजाराई अक्षाने ओ किते भी परगट होके किते भी कुछ देख सकता पावर है शक्ती है पर निराकार होन करके तेरियां कोई अखा नहीं तेरियां हजारां शकल आने पर निराकार होन करके तेरी कोई भी शकल नहीं रब अकाल पुर्ख जे तुसी ये मन लेया वे बड़ी सोनी शकल हो आख मो नका नाक दाड़ा हो बड़ा सोना शरीर हो ते पले खा खा जोगे तपला खा जोगे जड़ा सी खा रहे हैं अकाल पुर्ख है ये गुणा दाख जाना है यो परकाश रूप है शक्ती रूप है जेड़ी शक्ती तुसी नाम जप जप के अंदर वड़के अंतर मुखी होके सूखम रूप देविच अपने अंदर पर गट करनी है हजारां तेरे सूने पैर ने पर निराकार होन करके तेरा एक वी पैर नहीं है हजारां तेरे नाकने पर निराकार होन करके एवी नी क्या जासादा के तु नाकतों भी नहीं है सहस पाद बिमल नन एक पाद गंद खुश्बो खुंदी है ते वो नाकदी सिंबली ले गई गई है सहस पाद बिमल नन एक पाद गंद बिन सहस तव गंद एव चलत मुही एस चलत ने एस वतीरे ने एस वतारे ने एस एस चलत ने मैंनू बढ़ा हरान कीता हुआ ए किदा ने पगती है काल पुला पहलों जिड़ा वो अनहत शब्द है हजारा डफ़ां दे रूप वेच हजारा नगारियां दे रूप वेच वज़ना शुरू हुंद है गगन मंदल दी यातरा शुरू हुंद है जिथे सूरज चंद दीवियां अरगे बनके अब्यासी दे समने ने तारे जेडे ने मुतियां समान होके अब्यासी दे ओस थाल वेच ओस गगन मंदल दे वेच विशे पैया अंदर खुश्बोवां चौर हो रहे ने और सगल बनराए फुलंत जोती अंदरे इना खेडा आगया हर का नाम तयाए कै हो हरेया पाई तुम साच त्यावो मुग्द मना तां सुख पावो मेरे मना हर्याली दी गल कीतिया बनस्पती दी गल कीतिया एस तरह ए अंतर मुखी खेडा है परकाश जोत सब अंतर मुखी ओस गगन मंदल दिया एक कहानिया ने फेर ओदा रूप है वी है ते नहीं वी है अखा है वी ने ते नहीं वी ने पैर है वी है ते नहीं वी है नक है वी है ते नहीं वी है एसे जड़े कौतक हो रहे ने जड़े ओ अवस्था अंदर वर्त रही है ओने ते मैनों बड़ा हरान कीता अच्छा फिर अभी आसी देखदा भी ये एक गल की है कें दे सब मैं जोट, जोट है सोई सारे यांदे वेच काट कट मैं हर जूबस है सारे यांदे वेच उस परमातमा दी जोट वर्त रही है लेकिन असी उनों पर्गिट नहीं कर सके पर्गिट नहीं कर सके पर्गिट किस तरह होना सी वार्दे विच कर पर्गिट आख सुनाया सत्गुर विच आप रखे ओन कर पर्गिट आख सुनाया जोट अंदर ही है सत्गुर सदे अंदर ही है पर असी ना नामनू आखिया ना नामनू सुनन दी अवस्था तक आए ते असी उनों पर्गिट नहीं कर सके सब मैं जोट जोट है सोई कोई वी जीव ओस अकाल पुर्ग दी जोट तों बिना नहीं है तिस्दे चन्नन चन्नन दे नाल सब मैं चन्नन होए जेकर असी नाम अव्यास कर लिये पगती कर लिये आरती आरती दा मतलब है पगती जेकर ओस्तरां दी आरती साड़े अंदर होवे ओस्तरां दी पगती साड़े अंदर होवे साड़े ये वस्था आजवे ते ओचानन साड़े अंदर भी होजे साथे अंदर गेड़ा नहीं हो गुर साखी जोत परगट हो पर ए गुर पर साथ तों बिना संबब नहीं है गुरु दी साखी, गुरु दी किर्पा, गुरु दी गुरु दी शमूलियत कहलो किर्पा जड़ी गुरु नहीं करनी है पगती असी एस्तरा करनी है कि ओदे वेच कोई साथा मोटेव ना होए साथा मोटेव ना होए वाई गुरु वाई गुरु वाई गुरु वाई गुरु वाई गुरु जेकर रिजल्ट हो ते हो असी जिड़ा सानु सिख्या देती गुर्णानक देका अर्दी सिख्या भी जब हो ता एको नाम्मा अवर निराफल कमा काहूं फल की इच्छा नहीं बाच्छा है केवल पगत कीर्तन संग राच्छा है असी केवल पगती करनी है अपने माननों विचारां तो दूर लेके जाना है माननों खड़ा करना है माननों बठालना है ग्यान भी जरूरी है ग्यान का बद्दा मानने ग्यान बड़ा जरूरी है ऐसे करके इन्ना एनी एनी सेक्योर्ड थां दे विच्छ साड़ा दमाग बनाया रब ने देखो कैसी कार्द करी है सब तो उत्ते टी सी दे उत्ते आयन इन्ना मोटा खोपड़ा बनाया खोपड़े दे विच्छ जाके किते ओ दमाग जड़ा रख्या करते पुर्खने ज़नों सानों साज्या गुरुदी सिख्या बड़ी ज़रूरी है ग्यान बड़ा ज़रूरी है ग्यान का बद्दा मन रहे ग्यान ना होई ज्ञान बड़ा ज़रूरी है और दुनया भी एजुकेशन थी गहल नहीं कर दे बड़ी ज़रूरी होँ भी दुनिया चरैन वासते कित थी होन वासते बड़ी ज़रूरी है लेकिन यह है गुरु शबद अ ग्यान गुर्बानी गुरु सा अडे कोड है गुर्मत साड़े कोड है असी एदा फाइदा नहीं चुक्या ते असी वंजेर है जो तिस पाव है सो आरती होए तुद पाव है तेरी बंदगी ओस प्रमात्मा नो जिस तरह पा रहे है ओस तरह मैं उदी पगती कर रहे है सो आरती होए उस तरह उस दी पगती हो रही है क्यों गुर्साखी हो गया हूँ गुर्साखी गुर्परसाद होया जोत परगट होई एही मालक अकाल पर खुचोंद है कि आत्मा जेड़ी है वो पगती करके पर्मतात्ते वेच लीन होए आसी नी कोते मिलने जाना ज़ीन लबणा नी कोते आसी नी कोते उनों पहुणवस्ते किते पहाडाउं जंगलाँ चजाना ना तरहासी पगती करनी है उन्हें अपे आकर सथानों मिल्ट पढाया उन्हें पर्गट हो जवर्साओằ सो जेडी चीज उनू पाउंदी है ओ है पगती ओ है जपो ता एक को नामा अवर निरा फलकामा नाम ही पगती है नाम दा जपना ही पगती है हर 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 पगत द्रड़ावो हर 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 जस कुमर पावो उन सारियां दे विच परमात्मा दी जोत जड़ी है ओ नितर दिखने शुरू कर चुके ने पता लग गया कि ए जड़ा चान्न परकाश मेंनू होया है ये बाकियां दे अंदर भी है पता लग गया कि एक गुर्पर साथ तो बिना संभव नहीं है उदी किरपा बड़ी ज़रूरी है पता लग किया कि जड़ी चीज उन्हों पौंदी है ओही ओधी पगती है ओही ओधी आरती है ओकी है कैसी आरती होए पवघंडना तेरी आरती अनहता शब्द वाजन्त पेरी रहाओ होर अग्ये चलेज़ी हार चर्ण कवल मकरंद लोभित मनो अन दिनो मुह आई प्यासा हार चर्ण कवल मकरंद लोभित मनो अन दिनो मुह आई प्यासा वाई गुरू, वाई गुरू, वाई गुरू, वाई गुरू जिड़े नाम रूपी, शब्द रूपी चर्ण ने, चर्ण कमल ने, शब्द रूपी हर लफज है हर है थे शब्द लगाएगा उनादी तू उड मकरंध फुल्लाँदे विचली तू उड लोबे तमनों अन दिनों मोहे आही प्यासा जिड़े ये शब्द रूपी अकाल पुर्ख दे चरन ने चरन कमल ने उनादी अनन्द लई मेरा मन लल्चारे है उनादी चरन तूड़ी लई मकरंध वास्ते मेरा मन लल्चारे है हर रोज मेंनों इससे रासदी प्यास लगगी होई है अन दिनों ये प्यास जेड़ी है इस तरह नहीं भी एक केंटा लगगी रोज अन दिनों निरंतर कदे ना खत्म होन वाली ऐसा प्यार ऐसी प्यास ऐसी तड़ फंदर होनी चाहिए है किर्पा जाल देह नानक सारंग को सारंग जड़ा है बभी हे दा लखाए कै बभी हा जड़ा हुन दा है पानिच बहुत वरी जिकर आया होदा बभी हा अम्रत वेला बोल्लेया तादर सुनी पुकार करता पुर्ख बक्षिश करनगे आपा ये सारे शबद विचारांगे अगी जाके बभी हे दे गालदे वेच मोरी हुन दी है बंतरी शिरीर दी अस्तरां दिया और ओ जिनना पानी पीनदा ओदे गालचों बाहर आजनदा ते आया ये मर्जन दे ये तां है स्वन्ती बूंद तां एक किर्पा जाल जाल दे लल्ले नू उंकड़ा एक किर्पा दा रूप जड़ा जाल इस तरह हुनदा भी जदू फिर सौन दा महीना आदा ना ओ बभीहा जाड़ा उते मुँ करके कूकदा करते पुर्ख दी ऐसी खेड़ उते नू मुँ करदा ते ओ जड़ी बरसात गगन मंडला तक अब यासी पहुंच गया दर्शन होगे अकाल पुर्ख दे परकाश दी समझोणी शुरू होगी सैस तब नैन नैन है तो एको सैस मूर्त नना एक तो ही उच्चनन दे बारे पता लग गया जोत दे बारे पता लग गया पविती दे बारे पता लग गया किर्पा जाल दे नानक सारंग को हुए जाते तेरे नाएं वसा उस चर्ण कमला वस्ते मेरा मान ऐसा ललचा रहा है हर रोज मैंनू हमेशा 24-7 आन दिन मैंनू वो प्यास लगी हुई है मैंनू बभी है नू अपनी मेर नाळो किर्पा जाल बक्ष जीदी बरकत दे नाळ मैं तेरे नाम वेच हूँ टेके आ रहा हूँ ए अवस्ता संबली रवे है होए जाते तेरे नाएं वासा ओस तोन दे वेच मैं समा जावा हूँ वो तोनकादी है अनहता शब्द वाजन्त पेरी जड़ा निरंतर शब्द वाजरे अब्रहम अन्र दे वेची किन्या जीबोगरी पगती है किन्या जीबोगरी पगती है तेरी परमात्मा ए अंतर मुखी पेरियां में सुननियां शुरू होगी कैसी आरती होए पावखंडना तेरी आरती अनहता शब्द वाजन्त पेरी आरती किसे थाल्च जगदे दीवियां दा ना नी है खुश्बूआं दा ना नी है आरती पगती है जेडी अभ्यासी ने अपने माननों सद्धन वास्ते शब्द अभ्यास करने और ओधी किर्पा देनाल गुर्परसाद देनाल होली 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 ओस गगन मंदलां तक पहुंचने ओस तो बाद ब्रह्म मंदल तक अभ्यासी पहुंच जन्द है जिथे ओस तोन दे वेच समान दी गल कीती है अखीर ते ते रहे ते रहे दो लावा ते रहे नाए वास्था अंदर अंतर मुखी बार मुखी नहीं है इथे शब्दी समाप्ती है हुने शब्द नो बड़े त्याननाल विचारन है बड़ियां एग्जामपल्स ने गुर्बानी दे वेच उपजय ग्यान दुर्मत छीजए जदो ग्यान अंदर उपजया नाम दी सांज दे नाल ते दुर्मत नास होगी अम्रत रास गगनंतर पीजए ते ओजड़ी अंदर ली उडारी गगन मंदल तक मैनो लेके गई है ओस नाम अम्रत दे रास नाल मैं पेज गया एस कला को जाने पेओ जो मनुक एस कला दा एस हुनर दा पेद जान लेंदे ने पेट तास परमगर देओ ओस नू अकाल पुर्ख मिल पेंदा है कई एग्जांपल्स ने उल्टी ले शक्त सहारंग उल्टी ले शक्त सहारंग पैसी ले गगन मजारंग बेदी ले चक्र पुयंगा पेटी ले राय निसंगा ए अंदर ले गगन दी खेड है जिननों असी बार दी आरती दा रूप जो सोकाल आरती नेचर दे वेच असी उस्तों भी गा अंदर दूगाई तक जाना है गुरू गुर्मत गुर्बानी दी मदद देना कोशिश कीती है जै अकाल पुर्ख मेर करन साड़े सारे नो ए ए ए ए ए नाम जपन दी दात बक्षन राम राम बोल बोल खोजते बडबाकी असी ए जिने गोहज रतन लुके पे गुरुबानी देनो समझजे शुजे पढ़पढ़ बुजजे अंत नरंतरे साचा अकाल पुर्ख के ते बार नी सानू मिलना अंदरी मिलना है अनसी कोशिश करिए अकाल पुर्ख साड़े सारे नो थे बक्षिश करन सानू अपने दरों करों नाम दां दी दात बक्षन और इससे तरह देखो इनना टाइम अपना स्पेंड कर देया है सारे अनो मेरी ये ताकीद है के नाम अब्यास जरूर करो पच्ची ती मेंट, चाली मेंट, पंताली मेंट, एक कैंटे तक अपनी बैठक जिडिया उन लेके जाओ मकसल सिर्फ है नहीं है, अदर्वाइज एक गल्ला ही रह जानी है प्रैक्टिकल चाओ, कोशिश कर देया है, आज टाइम लौने आपा विचार कर देया है एथे साधी शबदी विचार दी समाक्तिय वाइगुर जी का खाल्सा, वाइगुर जी की फते